जेह सत्गुर शिमरंत नैन के तिमर मिट है खेन जेह सत्गुर शिमरंत रिदै हार नाम दिनों दिनों जेह सत्गुर शिमरंत जी की तप्त मिटावै जेह सत्गुर शिमरंत रिद्शिद नवनिद पावै सोई राम दास गुर बल पाण मिल संगत तन तन करो जेह सत्गुर लग प्रभ पाईये सो सत्गुरु शिमरो नरो तेरे कमन कमन गुण कह कह गावां तो साहिब गुणी निदाहना तुमरी महमा बर्ना साकों पूठा करयूच भगवाना सत्गुरु गरेब नवाई पात्षा देन दुनिया दे मालक लोग पर लोग दे रख्यक अकाल सरूप सत्गुरु शिरी गुरु गरंट सहिब महराज जीदी चर्न शर्न विच सुबायमान सत्कार योग सन्मार योग सासंगत जीओ हजूर ने तर्ष कीता बक्षिश कीती अमर्त वेले दर्षन दिदार बक्षे हन अपने चर्ना विच बैठन लई परेरित कीता है ये पहला तनवाद सिख गुरुदा करदा है आजदा सिरी मुखवाक अमर्त वेले परकाश होके जो आजलई उपदेश दिता सत्गुरु गुरु गुरु गरंत साहिब सचे पाश्याजी ने उशबद दी हुकम दी व्याख्या जिनने को सत्गुरु जी बक्षिश करन गे उस अमसार इस समय नू विचार द्वारा जुडंदा सादर बना सकांगे क्योंकि बुद्धी दे ताउ ते पामे जुडंदा विशा बुद्धी नहीं है जदों में किसे दा जोड अकाल पुरुख दे चरना नल बनदा है ते बुद्धी दा बउट सारा हिसा जिड़ा है वो बंदो जन्दा है विचारा उते खत्म होंदिया निर्विचार उते कोई विचार नहीं है पर निर्विचार हिर्दे तक जान दा जिड़ा दर्वाजा है वो बुद्धी ही है उस तो बिना अन्दर जाया निजा सो इस करके गुरु सहमने दो चीज़ां बक्षियां किर्तन और विचार बढ़ियाई और विचार दोवे चीज़ां साथी चोडी विचपाहियां ने और कह दिता अम्रत वेला सच नाओं बड़े आई विचार विचार दिनाल दोड़ पे क्योंकि असी सारा दिन जोंदे ही विचारां में साठे माननों विचारां दा बहुता अव्यास है असी रहें दे विचारां में चांका दे विचार बंद हुंदे ने पावे के अकाल पुर्ख दा विचारा नल कोई सबंद नहीं उथे कोई ख्याल नहीं है उथे पाणी विच पाणी गुरू तेक बहादर साह्थ जी कहिए दे लीण हो गया जिस मनुकते गुरू ने किरपा की थी उसने इस जुगत नूँ पिशान लेा है इस तरीके नूँ वेख लेा है ओ इस तरह उदे विच लीन हो जानदा है जिमें पाणी विच पाणी पवे ते अवाज नहीं हो जानदा विचार ओ थे कोई नहीं उठदा जिस थां ते मन शब्द विच लीनता हासल कर लेंदा पर जिस जगत विच असी जवनेया ओ विचारता रहा है इस करके गुरु सहिब ने ऐसी विचारतारा बख्षी जिदे विच हुंदियां विचाराने पर गल निर विचार दी हुंदी है हुंदे ख्याला दी गल है संसार दी या गलाने इसलिए गुरु सहिब ने इसनों दो लग जान दे विच क्या आवो हो संत प्यार हो अकत की करें कहाणी कहाणी ते गल्ला ने संसार दी कई बारी जेडी कोटी ते अज हुकम नामा आप जी में सुनेया है उच्ची वस्ता बे चुचा रहा कि कई बारी अशी थोड़ी जी कमाई करके जा थोड़ा जा पढ़के ठोड़ा जा गुरु बलों कोई किनका चोड़ी बिच पैजा है ते असी थले बारी यां कलासानु रद कर देने आप ये नहीं चाहिए पर सत्गुरु ने हर एक मनुख वास्ते इस कार बिच आउनदारा रखे कोई केडे रात वा सको किन्ने दर्वाजे ने जित दवार है उबर है तित्ता लेहो अबार किसे बंदे दी रुची जादा प्रेम दीए कीरतन दीए रस दीए ओधे वास्ते सत्गुरु ने कीरतन दे दिता कोई आदमी जयंदा ही सारा दिन विचारा हुए चे ओधे वास्ते विचार दे दिती किसे तो बैठना यह उखाय चंकडा मार के ओनू क्या सेवा कर तो और फिर ओभी सिम्रन बन जाए एक दिन सेवा भी रा बन जाए पर मान जागया हुए तिता किसे भी सादन विच जे मानत सुता है ते को सादन थाए नहीं पहिंदा मान दा जागना बहुत दिरूरी है मान दे जागन दा मतलब ए है भी मैं अपने गुरू दी सेवा कर रहे हैं बस एन और कोज़ भी ने ग्यान दे अर्थ गुरू गरंसाइब जी दे विच अकरी नहीं सना जा व्याकरन जा होर कोई गाज़त ग्यान दे अर्थ ने जानना ग्यान शब्द जान तो बढ़े है जान जानदार थे जानना किन्नू जानना जेड़ा कम कर रहे हैं उन्हों जानना भी कर रहे हैं जिवें एक सेख नितने में कर रहे है ते उन्हों जानना चाहिए दा उन्हों नितने में कर रहे हैं उन्हों जानना चाहिए दा उन्हों नितने में कर रहे हैं उन्हों जानना चाहिए दा उन्हों नितने में कर रहे हैं पामे उन्वर्थ पूरे नहीं अंदे अंदे ने ताम ही चंगा जे नहीं अंदे पर शब्द दी तो नुबे तो जुड़े अब आज विच वो भी उन्व टिका रही रोक रही ते जदों अंदर रोक गया गुरू सहब ने वार वार जदों सी पाठ सहज पाठ भी करिये जहा श्री अखंडपट सहब शब्दां दे विच वार वार एक लफज आएगा रहाओ रहाओ दे पामे अकरी अर्थ विद्वाना ने कहने के उस पंक्ती विच रहाओ दा अर्थ होंदा सारे शब्दा पाव के अंदर पर गुर्बाणी नो किसे चीज दे विच मिन्या नहीं जा सकता कि ए शिर्फ ए दे अर्थ ए ही नहीं रहाओ दा मतलब जेड़ा पाठ कर रहे है गुरु गरंट सहिव जी उन्हों बार बार कहरे ने रहाओ प्रहाओ दे अतने ठेर जओ ठेर के में जाओ यह नहीं कहरे है भी पाठ करन तो ठेर जओ पाठ करन तो रोप ज़े ओ कह रहे ने भी जेड़ी चीज अंदरो निकल निकल के ख्यालना दे रूप विच बार जा रहे हो तुसी ओन्नो रोप लो उसनो ठैर जाओ बार ना जाओ एत्थी ठैर जो जिते पाठ हो रहे है इन्नो जानो इन्नो के दिन ग्यान नल पाठ करनो जेव मनुक जान रहे है मैं सिमर्न कर रहे है ते वो शब्द विच त्यान लगा होया ते वो पाठ नो ग्यान नल कर रहे है क्योंकि जिते ग्यान होएगा त्यान होते लगगा प्रब कह सिमर्न ग्यान त्यान तत बुद्ध ग्यान ते त्यान दो वकरे नहीं है जिते ग्यान ह होुनदा तयान लग दई तकंव ने तयान लग दईने दोन है का घ्यान है ये थियां नहीं ते तयान लोग ग्यान तो आखगेने, सुन सुन के, ते फिर विबाद भी वदेने बहुत सारे, क्योंकि ग्यान दे अर्थ अखरी नहीं साने, ओ एक पांच सत परसेंट ही साय, ग्यान दे अर्थादा, ग्यान दा अर्थे जिड़ा कम कर रहे हैं उदे वेच त्यान लग जाए, ते गुर्बानी दा एक शब्द पढ़ रही है वो शब्द है हौँ पापी तुम बक्षन हार पढ़ दी गई पढ़ दी गई जदो शुरू किता सी ओदों सी बुद्धी दे मंडल विच मन दे मंडल विच बे आ अखरने इस तरह बुलने ने इस तरह करना ए उचारने पर ने मेर दी नजर पाई ते ते आण उच्छा उठ गया प्यार विच चला गया ते प्यार विच चल देया सार ही मन पल्ट गया पठा ओगया जयों मन दा पासा पल्ट गया जबद भी पल्ट गया अखर भी ओखर जेडे सन हौं पापी तुम बक्षन हार उत्य लवज निकल ते ने तूं पापी हों बक्षन हार ते गुरु हार रहा है साहिव जी उदे सामने खड़े ते आले द्वाले गुर्शिक खड़े ने कुदलती ता उर्टे उना ने सुने आ ते कहने इसे भी साथ गुरु जी दे अदब दे विच बोलना चाहिए तुसी एक ही कह रहे हो भी तूं पापी गुरु नो कहना पापी हों बक्षन हार एक ने थोड़ा जा क्या दुझे ने बांफ़ड़के रुकन दी कोशिश की थी ते गुरु अर्रे साहिब जी ने सिख दी बांफ़ड़के केंदे ठैर जाओ चुप करो केंदे माराज तो आड़े इस बांद विच के ये मैंनों सुनन दे उतसी क्योंकि इस तरह कदी कदी कोई पढ़दा है प्रेम विच डूंगा आपके जिते लफजा दी गलब पर वाह ने रहें दी बार ली करिया एदिया थे ये नहीं भी बानी गलब पढ़नी चाहिए दी त्यान देना बानी शुदी पढ़नी चाहिए दी पर ओथे एक इशारा करना चाहूं देने साथ गुरू कि जड़ दे विच डूंगाई दे विच जिते साड़े हिर दे विच निवास कर देने पाव जदों ओथे एक सारता आजाए बार दिया क्रियावा अपने आप शुद्ध हो जन्दिया अपने आप उना भी शुद दा आजन्दी है ते जे अंदरों शुद्ध नहीं होया फिर बार ले लफज कदी है जे सानू जोड सकन नहीं ते नहीं जल्दी जोड पेंदा नहीं मैं 32 जी कर रहा सी कि इस मार्ग दे उते जिदे विच ग्यान दी गल कीती जन्दी ग्यान दे अर्थ ने किसे चीज नू जान देना ते जिननाचर ग्यान नहीं अंदा उननाचर त्यान नहीं लग सकता किसे दा जिवें के गुरु नानक देव जी परत्री जोगी नू ए समझा रहे ने के जिडा रस मैं पी रहां ओदे विच ग्यान दा गुड पेंदा है जिवें शिराब कड़न ली संसार के जोड़कर ग्यान त्यान करतावै करकरनी का सपाईय पाठी पवन प्रेम का पोचा इत रस अम्यों चवाईय बाबा मन मतवारो नाम रस पीवै उस नाम रस दी प्राप्ती कि में हुंदी ये सब तो पहला ग्यान दी जरूरत ग्यान दे अर्थ ने त्यान दा कठे हो जाना एकागर हो जाना त्यान करतावै तावै एक तरह दे फुल हुंदे ने जिडियो शिराब विच पहुंदे उनों तेज करन लई इस तरह ए चीजां जिडियों ने सारियां शुरू विच त्यान रखके जदो गुरू के शब्द नर सांज पाई जान दी ता मनुखी मन विच मनुखी चेतना विच विकास अउन दी जिडि गती है सुपीड है ओदे विच बहुत तेजी आजन दी और ओदे विच जिडि कई पुलेखे हन जो कल्पित ग्यान हन बहु सारा तार्मिक जगत वी कल्पित ग्यान दी बुकल विच लुक्या रहें दा सारी उमर कोई ओदी ना बुकल लोंदा है ना को लोना चंदा है आपो अपनी मर्जीदे अनुसार कल्बित ग्यान कठा कर लिया जानदा है जिदा सच नाल और परमारत नाल और गुरू के सुभादे नाल कोई मेल नहीं बनदा जिस करके जीवन उसे थांते रुक गया और अगे विकास करन तो इंतिसां जी कर रहा सी आज दे लफजां वल आउन दी कोशिश करां क्योंकि आज समेदी बनदे अनुसार साउन मेहिने दी संग्राद भी उस शबदी व्याखिया भी दस पंदरा मिन्ट बाद विच कीती जाएगी आज दे शबदे विच सहीव स्री गुरू गरंद सहीव म पता लगदा है एदे विच ए शबद उच्ची अवस्था विच जाके उचारे अगे है गुरू गरंद सहीव जी दे बहुत सारे शबद ने जिनना नुझे बारों पढ़ांगे ते उन्हादा आपस विच विरोद लगदा है एक दुझे दा विरोद कर देने किसे थांते क देने लेखा हुएगा तेरा एक एक खिंदा ते नाल के देने लेखे कते ना चूटिया है ओ शबद एक दुझे दा विरोद नहीं कर दे असल विच विच वखरी वखरी अवस्था दे विच उचारे गए शबद ने एक लिड़ा आजदा सिरी मुखवाक है ए उस उच्ची अवस्था दे विच जिसनों तरमदियां सत द्रिष्टियां दे विचों सतमी द्रिष्टी किया गया जिननों गुरु अमरदास जी केंदे ने सत गुर मिले आए दिब द्रिष्ट हुई जां विदवाना ने इना लगजां दी वर्तों कीती ये ब्रहम कोटी गुर्बानी दो हिस्यां विच पुचारी गई है एक जीव कोटी विच जिदे विच असी अरदास करने आ अपने जीवन दी दशा गुरु गरंद सहीब जीनों दसने आ ओथे फिर अवगणा दी व्याख्या भी हुंदी है ओथे पाव पुन दी गल्ब भी चल दी है पर आज जिते स्री गुरु रामदास से पार्शा जी बोड़ रहे ने ओथे एक दिब दिश्टी है पाईक ने ये बाड़ी जिदे विच मैं जे खुला कहने आ पापी तो लेके पुन्नी तक सारे आँ दे विच एक कोई नजर रूंदा है कोई बखरा नहीं पर ए उस दशा दे विच जदों नीचले तल ते वेखांगे ते ओथे पापी नो गुरु सहब कहनगे बे इस पाप तो गुरेज कार इदे तो तो उचा उठ एपाप ओ जीव कोटी विच उपदेश दिता है ते दुझे पास ये चंग्याई नो चंगा कहनगे पर जदों इस दशा विच आउदे ने जित ते आज शिरी मुखवाक उचा रहे है उँ ब्रहम अवस्था है ओदे विच मारे विच भी उसे तरह नजर ओंदा अकाल पुर्ख ते चंगे मनुख दे विच भी उथे एक कलेशी मनुख दे विच भी ते शांत मनुख दे विच भी एक कोई नजर ओंदा है जे आज दे श शबत नूँ पूरी तरह समझना होगे ते जाब सहीब पढ़ना पढ़ेगा। जाब सहीब सारा जिन्ना कलकी तर पाज़शा में उचारे है। सारे जाब सहीब दी बाणी ब्रह्म दिश्टी विच्ट उचारी गई है। जिस था ते हनेरे विच्ट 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 हो गया उन्हों वेखना उदे बिच भी तू नजरा आ रहे हैं उस थांते गुरु सहब कहें दे के उस थांते जाके नमों कलाय करता होने बेंती करां भी जेड़े साथी आज कल वीर उपरार ने जेड़े विद्वान जेड़े विवाद खड़े कीते जिनना ने दसम खड़े बाणी बारे वो क्यों कर देते वो तां कि ते भी जेड़ी गल कहने इसी उन्हों पहला चंगी तरह जेज शंका पैसकता है कोई बड़ी गल नहीं कि सानु किसे भी चीज़े शंका हो सकता है पर साथा फर्ज बन दाए भी एड़ी बड़ी स्टेटमेंट देन तो पहिला में आप बाणी गुरु सहीब दी नहीं हजार वारी सानु पता कर लेना चाहिए ते बड़ा तरीका एह है गुरु गरंट सहीब जी दे विच भी बहुत सारे शब्द ने जिना दी किसे नूं पूरी तरह संज नहीं हो दी ते गुर्मत दा तरीका है सत्गुरु सकने अभी मेंनू पता नहीं पर उना आदमी कवेगी हंकार थोड़ी मन दा भी मेंनू पता नहीं कि मैं कहेगा कोई व्यक्तिय मनननों त्यार नहीं कि मेंनू पता नहीं है बस ए लफज ही उसका अरदा दरवाज जाए कि मेंनू पता नहीं क्योंकि ये सारी मानियोत्तों आ कुलूपर अच SER दे जया दिया सॉन चेरेthest गुरुग्रंण सह lending सुल च्छाजी राम्सर सहीब दे अधां थी जेडें किश्तव सर्व insp गुंदी छारे गलारान mindset आड़ें टर्म बाड़ें bạn ते तुसी उत्वों बोड़ रहे हो जित्थे तुसी एक एना भी सानू पता है बस एती फर्क इस कार्दे विच्छ जिदन गुरू गरंद सही दे पहले मुख गरंथी स्थापना सी उस दिन वी जदों खोज की ती गई ते बाबा बुड़ा सही दे उत्ते जाके गल खड़ी भी बाबा बुड़ा सही दे गरंद थी थापते हो ता जदों उस था ते फैसला ले आ गया ते कुदर्ती तोर ते त्यान देना लोका ने क्या किसे ने कुझ क्या किसे ने कुझ क्या बाबा बुड़ा सही ने खुद क्या हो कहें दे माराई तुसी जे एडे वडे श्री ग गुर्दास जी वर्गे विद्वाना ने लिख्या है तुसी उचारन कीता है इने पगताने उचारे है किनी प्रकार दियां पाइशामा ने इस माणी दे विच ते एड़े वड़े खजाने दे जे तुसी किसे लू गरंती मोख गरंती था पणा है ते मैं ते सारा दिन वानू पठे पॉन वड़ा सिख हां मैं किड़ा पढ़े हां किदे में नू दे पता इनाई है कि सचे पाधिशाग के इंद ने बाबा भुड़ा जी ए बाणी होना दिये जिना ने पैला मन्या सी इसानू पता नहीं ते रब ने उनानू सारा पदा लुआ देता है उना पैला पर यह दावा कर देना कि मैं नचोड कट देता है जी गुरुगरन सहीव जी आ कई वरियत हों तक भी गल्द चली जन्दी एदा नचोड तात कट देता जिने बारे सत्गुरु भी दावा नहीं कर रहे इस करके इत्थे आके ही फर्क पैगया गुरु सहीब ने उन्हा चार पगतानु ता जो आप दिता सी के त्वाड़ी बाणिये दे विच नहीं चड़ सकती क्यों तुसी कलाकार हो तुसी पगत नहीं हो त्यान देना कलाकार होर चीजे कलाकार दा मतलब जो स्टड़ी दे दारते कली ते जेंदा है पगती दे विच भी कला है ये त्यान रखना विद्या नूं कंडम नहीं कर रहे गुरु सहीब विद्या नहीं होनी चाहिए पर ए समझ लेना भी राबदे कार नूं विद्या देना पूरी तरह असी समझ लेए ए दे तो वड़ी हो और मूर्खता कोई नहीं इस कारदे विच उना नूं इनकार कर देता ते उना ने बहुच अगड़ा कीता विशबत ते साड़े वे कुछ चुणे गिड़े पूरे शैद तो अड़े पागंजेडे पंदरा तुसी वेच चड़ा है उना नूं उना कुल इनी कला ना होगे जे में काना शजूते फील हजूर ने क्या नहीं है एदे विच होर भी फर्क है एक बड़ा बड़ा फर्क है सत्गुरू ने इशारा कीता उना वल चार्स आदमिया वल जिड़े अपने आपनू पगद अखवाउन दावा कर देशन ते आप तुरके आयसन भी साड़ी बाणी वेच चुपाओ हजूर ने इशारा कीता कहन लगे फर्क बड़े ने कबीर विच ते तौड़े विच फर्क बड़े ने नाम दे विच फरीद विच ते तौड़े विच उनना ने क्या फर्क कादा है कहन लगे कबीर सही आप जाके लेके आया तुसी खुद तुरके आया असी आप लेंदा जाके कुभीर कि फारीज सभी नवन तो मैंके सब रीटिंगत्य तैंसी उन्हां प्लिकेशनों तुनむ तो तुसी श shirt हए कर देयों लहावर सरकार जम्याकर विच भड़ी गल तुन कंतुदा प्रास यह नो मिच वं साड़े कुल प्रिटिकल राजनी तक पावर भी है सानू लाओ विच शैद गुरु सहीव ने इशारा कर दिता सी एब जेड़े पगत ने एनानू असी चुणिया है एक किसे संसार को पावर दा सारा लेके गुरु गरंद सहीव तक नहीं आए एक कारण है कि जदों कोई मनुक राजनी तक पावर लेके गुरु गरंद सहीव दी गल करेगा तो गुरु गरंद सहीव दी गल नहीं रहेगी रहेगी नहीं बिल्कुरु क्यों यह बाड़ी उचारी हो थो गई जो किसे बिना प्रेशर तो है यह जड़ा सिस्टम सी जड़ा असी आज गुरु करांद उते थोप देता है वोटिंग सिस्टम है इलेक्शन सिस्टम है ते सुपारिशदा सिस्टम में सच जानों सटे खुआर होन दे कारण ही इने असी सत गुरु दे सिदान तोड़ के सुबाएक गुरु ने अपने काम वे चला देता है पर होन गलत अर्मदी करनी हों दिये ते पिछों जड़ी सुपोर्ट यो राजनीती दी हों दी गलत अर्मदी होगी कितों तर्म ते शोल दे हां राजनीती हो दे पैरां वे चुंदी है तर्म आपने आप भी समरा थे इस करके ए बानी जड़ी उचारी गई है एदे विच उच्ची अवस्था जदे विच गुरु राम दा सचे पारशादी किरपा कर रहेने के अकाल पुर्ख वैगरु दा जड़ा निवास है वो किते है वो किते रहें दा है केड़े टांग नल विचर दा है केड़ा उस दा तरीक का है तानगुरु राम दा सचे पारशादी सोर्थ राग दे विच ए बख्षा कर दे हाना सोर्थ महला चौथा आपे कंडा आप तरादी प्रावया पे तोन तो लाया इस शब्द विच वार वार आपे शब्द आएगा आपे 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 है ओ बड़े तो लेके छोटे तक गरीब तो लेके अमीर तक पापी तो लेके पुन्नी तक कोई ओदे तो वख्रा है यह नहीं सारे आपे चोव विचर रहे आई और जिन्ने मी लोग पामें किसे प्रकारदा काम कर रहेने उनना दे विच विच वश्या होया है ए देब दिष्टी ब्राम कोटी विच विच आउनगे वे सारे उदा किता कराया हुया ही कर रहने उदे बलत्यान देडा थोड़ा जे अकाल पुर्ख ने सिर्फ कम करंदी पावर दिती ये मनुख नू खोल दे दिती ये मारे कम दी हमायद ने कीती उदा जिमेवार मनुख है आप एक अंडा तोल तरा जी अकाल पुर्ख ने इस जगत दे सारे जीमानू उना दे विच ही वसके एक तकड़ी दे विच तोल दिता है ते आप यो कंडा है जिदे विच सारा जगत तोल ले जा रहा है सारे अनू छाबियां दे विच तोल रहा है ओ और कंडा शब्द बहुत प्यार है एक कंड़े दाल था ते तुसी साब समझते हो तुसी कदी जाओ के ते पंजाब विच पालत विच जित थे वड़ियां वड़ियां गड़ियां तोलियां जानी जाने ओदे उत्ते लिखे होंदा है तरम कंडा एक अला कंडा नहीं तरम कंडा कंड़ा क्यों क्या है एक कंड़ा शबत ते चुबन वाली थी जे और कंड़ा जदो तुसी पुराने समय वेचर जदो तकड़ी तोली जांदी सी ते जित्वों हाथ नल फड़ के चुकदे संग ते जदो दोवे चाबे बराबर होन ते ओकंड़ा सुईदी नोकनो सिदा होए तांस वेख दे संग भी बिल्कुल ठीक तोलिया जे कंड़े दा मूँ जड़ा अकाशवल है वो थोड़ा जाएदर उदर है तकड़ी दा ते ओक तोल ठीक नहीं होएगा इस करके लवज बरते आगया तर्म कंड़ा तर्म एक कंड़ा है यह सचाईए सचाईए एक कंड़ा है कंड़ा क्यों है एक ते ओ तोलदा है भी बंदा के ते करके खड़ा है तर्म कंड़ा क्यों है क्योंकि साच चुबदा भी है जित्ते असी थोड़े जाए आउट होए बार गए जित्ते गुरूदी मात्तों थोड़े जाए बार गए ओते तर्म ने चुबना शुरू कर देता और कई लोग केंदे भी बाकी कई वारी ता पूरे केंटे विच सारी कथा बड़ी अनांदवाणी हुंदी है किते किते विच थोड़ी जी गल चुब दिये तर्म कंडा उने चुबने ही जिड़ा चुबने ही जिड़ा चुबने ही ना हो कंडा का दा ओधा ओसानु दस रही है मैं तेनु चुबनी तां तेरा किते ना किते नुक्स तेरे जीवन पेचा है। कथा तां चुबेगी बड़े लोका नुकथा भी चुब दी। इस करक्यों केंदे आप पे कंडा ओ आप ही कंडा है आप ही तोड़दा है आप ही तराजी सारे जगत दे जीवन दे विच वस्या हुया है और इस वड़ी कारजनु सारे नुच चला रहा है। आप ही इस जगत दे विच शा दा अर्थे सब कुछ देन वाड़ा है सब कुछ बंडन वाड़ा है ते लेन वाड़ा भी कोई हूर नहीं गुर्वराम दा सचे पाशा केंदे लेन वाड़ा भी वआप ही है। आप देंदा है आप ही लेंदा है आप शाह है आप पे ही बन जारा है सारे आदे विच आप ही वस्या हुया है उस अकाल पुर्ख ने ए तर्ती साज़ दिती ते इसनू हुकम दे छाबे विच रख लेया ते पिछे टंक चड़ाया टंक दे अतने जदो किसे चीज नू तुलना हुए ते दूझे शाबे विच वटा रखना पेंदा है इस जमीन नू उन्हें आपने हुकम दे राही चुक्या हुया है कि मैं खड़ी ये तर्ती जिदे उत्यासी बैठे पुराने तर्माने क्या भी कोई बल्द है जिनने तर्ती नू शे तो अकाल पूर्खने अपने शोद तरम बारा नाम दवारा चुक्या है और उस शाबे विच पिछा टंक दा अर्थ है नाम दा ही बटा चड़ा के पिछले पासे इस सारी जमेन नूँ उन्हें अपने हथां विच चुक्या हुआ है पर इस जमेन दे उत्ते लखा लोग आए ने हजारा लोग आए पहला आए अजने आउन वारे समय विच पर इते सुह किना ने पाया है केड़े लोग का ने सुह पाया है जेस नाम ने जमीन नूँ खड़ा कीता हुआ है ना फड़े है एड़ी बड़ी जमीन अरवा खर्वा टान दी जमीन जिस नाम ने रोक दिती डोल दी नहीं सुवाल कड़ा हुँदा भी साड़ा ते स्रीर ते मन छोटा जाया है क्यों डोल दा है यदे डोलन दा की कारण जमीन नहीं डोल दी एड़ी पारी जमीन डोल दी नहीं केड़ी शक्ती एड़ी पार नोंने कंट्रॉल कीता है ते कुमरे ये लखा साला तो कदी डोल दी नहीं कदी डेक दी नहीं ये बड़ा बड़ा स्वाल है एड़ी बड़ी जमीन रभ ने बनाई हो नहीं डोल दी मनोग क्यों डोलदा है ये दा मन चौबी केंटे क्यों डोलदा रहेंदा जेस नाम ते हुकम विच वैगरों ने तरतीनू फड़े आए ते डोलन नहीं देंदा अस ये उस नाम तो दूर हो गया जिद्धन ओई नाम साथे जीवन नो कंट्रोल कर लेगा ओशब्द डोदना बंद हो गया हिलना बंद हो गया टिकाँ आ गया एक थांती कागर हो गया जिन उत्थिर कर क्या है उन्हें तुस्य सुने शब्द विच थिर कर बैसो हरजन प्यारे सत्गुर्टुम्रे काई सुवारे असाड़ा त्यान सत्गुर्टुम्रे काई सुवारे ते ते बड़ी जल्दी जानदा है क्योंकि साड़ा काम ही काम सुवारन ना ले पर पहला क्या किये थेर कर बैसो थेरदार थे प्रोसे वे चाउन टिका विच उना कहिंदे रिंदे यह तू टिका विच उना, चोना है टिका विचा के प्रोसे विचा के गृरू के शबनल जुड़ एटी वटी सर थी जन्हें टिका दियती है, नाम देनाल तरज तह मुल झी तका देगा, तेरा जीवन टिक जाएगा इस करके इस ब्रह्मांद दे विच इस तर्थी ते आई हूँ जीवां दे विचों जिन्ना ने हर हर ते आये वैगरू नो ते आया है उदा त्यान कीता है उन्हें इस अनांदते सुख दी प्राप्ती कर लई अरहाल नाम निदहान है प्यारा गुर्पूरे मिठा लाया पर ए नामना दे दा निदहान खजाना इते परया होया वैगरू ने जिते पांजतात बढ़ाए ने हवा अकाश इतियादक इनी समगरी बढ़ाए उते इस जमीन इस ब्रह्मांद दे विच वैगरू ने नाम दा ख जाना भी रखिया है पर प्रापत ताह हम दाए जै पूरा गुरू बख्षिश करके नाम दा खजाना सिखनू देवे उसी दाने ले सकता आप नहीं प्रापत कीता जा सकता पूरा गुरू किर्पा करके सिख दी चोड़ी विच व नाम दा खजाना इस जमीन दे विच जो प आप पे ही ओ जमीन है इदे विच वस्या होए एक एक जरे दे विच आप जल ते पाणी दे विच भी अदा निवास हैं आप पे करे जांते कही था मात्यों आप इकरी जन्दा सारा कुछ ते जहां बहुत ही तां यहों करा था है सरीरा दे रहा है किसे दे रहा ही करा देंदा है सारी कला नू ऊप ही चला रहे है ऑप आपे हुग्जम वारतदा प्यारा जलमाटे बंद रखाआआ उस वैगुरू ने अपने حकम हुकम किये जो दिस्दा नहीं पर है हुकम दे अखीर ले अगले अर्थ जिरे ने जिवे अपना कहने है अभी इत साथे फोन दी रेंज नहीं आ रही है रेंज रेंज विकी कदी किसे दिस दी पर है जरूँ रेंज नहीं आ रही है हुकम दा अर्थ है अकाल पुर्ख वैगरू ने इस सारी जमीन नूँ जीवन नूँ चलाउन वास्ते अपनी एक रेंच चड़ी हुई सारे ब्रहमन वेच उधे रही उन्हें सारे नूँ कुंट्राइप्ट सुबंद कीता है उत्व सारे नूँ कंट्रॉल कर रहे हैं वो रेंज उनू हुकम क्य तो जाने जा सकता है जदो सिक बाणी पड़ेगा सिमर्न करेगा तो उस हुकमनो वेख लेगा भी मैंनो किसे ने कंट्रॉल कीता है मैं आप नहीं चल रहे हैं इसे शबत दे जदो खीर ले अकर आउनगे जिदे विच जंती ते जंत दी व्यक है उते साब कर देता है मनूख एक जंतर है, एक साज है, एक वाज़ा है, ते अकाल पुर्खो नो बजा रहा है, उस सिस्टम दे द्वारा, उस हुकम दे द्वारा, उस साड़े जीवन नो सारे नो, आप ही वह गुरू जी चलंदे हा नो, अब भी पौपाई दा प्यारा, बन बक्री से होंटाया, जिन्ना दे उतने अपना पाओ पांदा है, डर पैदा करदा है, हार एक जीव एक दुझे तो डर रहे है, बंडा छोटे तो डर दा जा चोटा उस तो, चोटा उस तो डरी जान दा इए, इस तरह उन्हें एक तर्थी बनाई बन बक्री शिहों हंडाया उनने बक्री ते शेर नूं कठा कर दीता एको था शेर बक्री नूं खांदा नहीं पाव इस स्रीर दे विच उनने बक्रियां बक्रियां शक्तियां पाईयां ने जिडियां वरोदी ने जिमें उदारं दे ता और ते पांज ता ते एक दु थोड़ा जया कि वह को कि मैं तुँ मानिकलता है 25 दबule वी आगति ñ मिटी अगणों बैंडीए पानी मिटी नो खॊर देनदा इसारे वरोदी ने पर ऊस्वेग दोने ना सारी वरोदी कठा नू इकोँ सरीडी दे अगो के आपने से Earब जाए उन्हों सुरीश्ख क Leaf ए स्टार्थ में तो तर्रीड धेक्ट है तो आप मनीवे MAY तो तल्य सरी ठीट से पर अ है पुझे पाशे स्रीशर्ध हैँ पानी पारी से उन्हीं पाणी आग नंगछ कत्प धिता बक्री ऑन लिए प्ट देनल कीता है उन्हों गुरू गुर्ण सभी दे विच के अकल कला जात मैं जोत जोत मैं जाता अकल कला परपूर रहा हो अकल कला दे नाल उस वड़ी शक्ती दे नाल इना सारी वरोधी चीजा नू पहला पैदा करके जो टक रहूं दिया ने फिर उननू एक थांते रखके स्र कास्ता अग न रखाया कास्तदार थे लकड़ ओ आप ही लकड़ दा सुरूप आप रुखा बंस्पती दे विच और सारी बंस्पती दे विच अग है पर अगो नू साड़ दी ने पीतर अगन बंस्पत मौली बड़ी हरानी दी गाले अग जिते लग जाओ ते दुजिया च जानू चड़ दे व हरे रुखा नू इसाड़ दे दी पर सत्गरु केंदे वेखो उस अकाल पुर्ख दी समरता ते कला उधी शक्ती दा ए बड़ा बड़ा परतीक है के रुख हराया रुख नू फूल लगे हुए ने टैक दे ने बड़ा सोना लग दा भी हराया पर उस र इवन विच सारिया विरोधी शक्तियां उन्ने पैदा कीतिया ने अग ते पाणी नू अग ते लकड नू कास्ट नू इको थां ते इकठा कर देता आपे आप वात दा प्यारा पह अग में ना सके जलाया सारिया थामा ते वे गरू आप वरत दे हना ते डर दी अग किसे नू जला नी सक दी पाव ओ सारिया दी राख ही करदा है सारिया नू समरता वक्षिश करदा है आपे मार जिवाए दा प्यारा साले दे साम लवाया आप ही गरू रूप होके सिक दे मन दे माडे ही से नू मार देंदा है ते नवे जिंदगी बख्ष दाए ओ आप ही लोका नू मौत दे काट उतार दाए ते फिर नवे सरीरा वेच जन्म दे देंदा है ए सारीयां ओदियां समरता हन। ते सारे ही जीव ओदे दित्ते हुई स्वास द्वारा ही जाउंदे हान। सारे ही जगतनों उन्हें आप ही कारे पाव कमा विच लाया हुईया विज़े कीता हुईया संसार नू चलाउनवास्थे। एक किर्द उने कम आप ही दिते हैं और फिर उस सारे संसार विच विचर रहा है सारे संसार दा त्यान मी रखदा है सारे यांदी पलना मी करदा है यो आप चलाए त्यों चलिये प्यारे जियो हर ब्रह्म मेरे पाया बस ये थे आके थोड़े देव लोक ने जिड़े गुरु नड़ जुड़ गया उननो पता लगया मेनो ओ चला रहा है ओ अना दो विच चले गया क्योंकि ओ उनना दा हमें खत्म होगी कि मैं नी चल रहा है मेनो चलाया जा रहे उनना दात मिली निमरता दी ते नाम दा पंड़ा बंगया उन्दर ते बटाद विच लोक इस परम विच पैगा हमें विच भी मैं आप चल रहे हैं मैं आप चला रहे हैं जीवन बस एते फर्क पैगा मानमुख ते गुर्मुख विच गुर्मुख उस हुकम नू बुझ लेंदा नानक हुकम नू जे बुझ आए तहुं मैं कहे न कोई जितन इस हुक्मनो बुझ लिया के मेनो हुकम चला रहे है सिस्टम मेनो चला रहे है तहुं मैं क coghal के आपे जनती जनत है प्यारा ओ आप ही जनत है जनत दा अर्थ है गुरू के स्वारेों जिमें आपन सिद्धे ताउरते कवा हुने तुसी कीरतन सुने ओ आप ही बज़ा है ते आप ही बज़ान बाल जे किसे नो इस चीज दी समझ आ जाए के अकालपुर्ग सारेअनो 선ा वाजियां वांग बज़ा रहा है सारेअनो अस टागनल बज़ा रहा है ता हमें किते आगी क्योंके मनुक उदा एक साज बढ़ गया जे में उन्ने अगला रखिया ओम्य असी चल दी जा रहा है जिमें उब जहुंदा है उमें बजी जा रहे हैं हाँ उस साज ने अपने आपनों आरेते चिराया है ताँ उस साज बढ़े है ताँ उदे विचो संगीत निकलदा है इस तरीके देनाल ओ सारे जगतनों जंतर रूप विच चला रहा है कैन लगे ये संसार उसे तरह चल रहे है जिमें उच चला रहे है सारे आदे उते किर्पा करके ताँ सत्गुरु गुरु रामदास जी समुचे शबदे विच मुख ताउरते इको कलते जोर दे रहने के ए जगत जिड़ा है जे सानू उस हुकम दी सोजी पैजए जाच आजए पता लगजए ताँ फिर सचे पादशाजी करें दे इस जगत दे विच हो मैंदा निवास नहीं पाव ओ एक अकाल पुर्ख सारे ही जगतनों चला रहे हैं ओ हुकम रूप विच सारे अदी जड़ी है औरती कर रहे है आओ हुन अगला गुरु अर्जन देव पादशाजी द्वारा जो बारा माँ विच सानुदा महीना उचारन कीता है वैसे सिख्ए काल तुम उचिये अकाल दी गल है कालदार थी समा पर क्योंकि असिस समय दे काल दे विच इस देश विच विचर रहें उस समय दी हद बनी विच इस करके गुरू सहावन ने महीने यादे सुभन भीच के सावन दे महीने विच सेख दी जीवन दी स्तिति कीए केंदे सावन दे महीने विच कामनी जीव इस्तरी सरसी खोश हो गई क्यों? चरना कमला नल वैगुरू दे चरना नल उस दी प्रीत भणी है क्योंकि उदा जीवन दा अदार एको नाम है और सचे नाम दे रंग बिच रंगे जान करके उदा मन तन मुलिया है दिखिया रंग कुडवे आदिसा सब बेचार ऐसी जीव इस्तरी ऐसे सादक नू संसार विख्या चूठा ते जैर परतीत होंदा है ते कौड़ा परतीत होंदा है एक शार दिसदा है मिटी नजर अंदा है उस नू उस अमर्त रूपी मिठी बूँद सुहावनी दी प्राप्ती हो गए मिल सादू पूरे गुरू और साद संगत दी प्राप्ती द्वारा उस अमर्त बूँद नाम दी दात दी प्राप्ती होई जिनने उनू इस सामन दे महिने विच पूरी तरह तरह तरिप्त कर दिता है रजा दिता है जी बारतन प्राप्त संग मौलेया समराथ मुन के आपार जिमें सामन दे महिने विच बारिश पैंदी ये ते वन्स पती खिड़ दी हरी हों दी है इस तरह वैगरू दे नाम दी बारिश जिस मनुख दे जीवन विच आ गई ओदे नाम दीया कणिया जिस दे जीवन विच आ गईया ओँ इस वन्स पती बांगू अंदरों खिड़ गया ओदे अंदर एक बारिश पैरी एक मी पैरी है ओदे अनांदा ओदे विच ओदा जिड़ा जीवन है मौलिया होया है समराथ वैगरू दी किर्पा करके इस तरी जगया सु जड़े ने उना विच अकाल पुर्खनों मिलंदी जड़ी तांग ते इच्छा है ओदे विच बाउट सारा वदा हो जादा है क्योंकि मौसम दा असर हर एक जीवन दे मन ते पैंदा है जिवें आम ताउरते सोचिया के बदलां दा सुबंद मी दा सुबंद नशाई लोग तांग तांग रसां विच पैंद वाड़े जड़े लोग ने संसार उना विच ये रास बाद जांदा है बदल वेख के बारश वेख के नशे आद एक श्राब आद पेंदा पर ए मनुखदे मानदी बिलती है ओ के मेदी बिलती विच जियंदा है जिदा प्रेम अकाल पुर्क नार है ओ इस सौनदे महीने विच ओदे अंदर उस अकाल पुर्क नो मिलंदी जिडि तांग ते इस्चा है ओदे विच पारी बदा हुंदा है वो जीव इस्तरी वो सादक फिर अर्दास करदा है बेंती करदा है भी जिन्ना ने वो सुबैगरु अकार पुर्खनु हे सकी प्रापत कर लिया है वो दे नाल मिल गए हैं जुड़ गए हैं मैं उना तु बलहार जाना पाव उना दी संकत करदा है जेड़े जुड़ चुके हाना हो गानकार ये मैकार सब्दस्वार नाहार ओ एक अर्दास विचे साउन दा महिना इस सारे शब्द विच इदर इशारा कीता गया है के मनुखी मन दी प्यास जेड़ी बन जाए उस रात तु रपे इदे विच रप दी प्यास दी गल कीती ओधी प्यास विच जिड़े जुड़े ने ओधे नाल चरना दे नाल साज पाई गया दी इस साउन दे महिने विच ओ सुहागना जीव इस तरियां गुर्मुख प्यारे ओधे चरना दे नाल जुड़ गया ओधे प्रेम दे विच जुड़ गया और सुहाग बन गया उनना दप आव मिलाग हो गया और सदीव काड़ वास्ते ओधे विच लिण होए हन इस शब्द गुरु अरजन देव सचे पादशाजी इस महिने विच सिखन जीवन जयाँ दी जाच इस तरह दस रहन के जदों दे मन दी प्यास अकालपुर्ख वास्ते सच वास्ते गुर्बानी वास्ते बद जाएगी ताँ ओ इस मार्गते तुरेगा और इस सौन दा महिना ओधे वास लग जाएगा सो सत्गुरु किर्पा कर्म बख्षिश कर्ण आपने उपदेश जो अमुल हन और बहुत महान हन वो साथे जीवन देविच टिकन और सत्गुरु गुरु गर्ण सहीदी दसी हुई बख्षी हुई दात दे अंसार जीवन जी के इस मनुखा जीवन मुसफल कर सकिये उल्ला जो कान दी खिमा करने इन फते दी सांच करोगी वाहिगुरु जी का खरसा वाहिगुरु गर्ण साहिवियों जेह सत्गुर सिमरंत नैन के तिमर मिट है खेन जेह सत्गुर सिमरंत रिदय हर नाम दिनों दिन जेह सत्गुर सिमरंत जी की तप्त मिटावै जेह सत्गुर सिमरंत रिद शिद नवनिद पावै सोई राम दास गुर बल पहन मिल संगत तन तन करो जेह सत्गुर लग प्रभ पाईये सो सत्गुर सिमरंत रिद तेरे कमन कमन गुण कह कह गावाँ तो साहिब गुणी निदाहना तुमरी महमा बर्ना साकों पूठा करयोच भगवाना सत्गुर गरेब नवाज पात्षा देन दुनिया दे मालक लोग पर लोग दे रख्यक अकार सरूप सत्गुरु श्री गुरु गरंत सहिब महराज जीदी चर्न शर्न विच सबायमान सत्कार योग सन्मार योग सासंगत जीओ हजूर ने तर्श कीता बक्षिश कीती अमर्त वेलेत दर्शन दिदार बक्षेहन अपने चर्ना विच बैठन लई परेरित कीता है झाल